Hello guys welcome back to my channel. So guys आप देख सकते हैं, आज मैं आपके लिए बहुत ही प्यारा Ben 10 versus Spiderman toys का कलेक्शन वीडियो लेकर आया हूं। गाइस आप देख सकते हैं, आज स्क्रीन में यहां पर बहुत सारी चीजें हैं और मुझे बहुत ज्यादा रिक्वेस्ट आई थी, बहुत ज्यादा कमेंट्स आए थे कि BEN10 और spiderman को साथ में बनाया जाए। तो आज मैं आपके लिए बहुत ही बड़ा कलेक्शन वीडियो लेकर आया हूं और बहुत सारे spiderman वाले टॉयज मैंने साइड में रखे हैं और BEN10 वाले भी साइड में रखे हैं, जो कि आज मैं आपको इस वीडियो में दिखाने वाला हूं। तो काफी प्यारा, काफी मजेदार वीडियो होने वाला है। और गाइस अगर आप चाहते हैं कि इतने सारे टॉयज में से आपको एक भी टॉय मिल जाए, उसका नाम मुझे कमेंट बताना। और गाइस अगर आप चाहते हैं कि आपको शाउट आउट मिले तो कोई भी पहले दस लोग अपना नाम कमेंट में लिख सकते हैं, पहले दस लोगों को शाउट आउट मिल जाएगा। जैसे कि गाइस ये देखो, पिछली वाली वीडियो में इतने सारे लोगों ने बहुत सारे अच्छे अच्छे कमेंट किए थे, तो गाइस उनके लिए शाउट आउट है। यहां पर आप देख सकते हैं, पहला नाम है अक्षित, यहां पर नम्रता, शिवा, देव सिंह, वारिस खान, प्रसोनजीत, रोहित, आरव, देव और गौरव, इन सभी को शाउट आउट है। अगर आप चाहते हैं कि आपको भी शाउट आउट मिले तो आप अपना नाम कमेंट में जरूर लिखना। और गाइस अगर आपको वीडियो पसंद आए, वीडियो को लाइक करना है, चैनल को सब्सक्राइब करना और गाइस अपने फेवरेट टॉय का नाम तो जरूर लिखना कि इतने सारे टॉयज में से आपको कौन सा टॉय सबसे ज्यादा पसंद आया है। सो गाइस सबसे पहली चीज जो मैं आपको दिखाऊंगा वो है गाइस हमारे पास ये देखो, एक बहुत ही प्यारी टम्बलिंग कार है ना। अब ये टम्बलिंग कार क्या होती है मैं आपको बताता हूं। पहले आप इसका डिजाइन देखो, BEN10 वाले पैटर्न में बहुत ही प्यारी टम्बलिंग कार है। अगर मैं इसका एक टायर घुमाऊंगा ना, ये देखो सारे टायर इसके चलते हैं, है ना। यहां पर आप देख सकते हैं कितना प्यारा इसका पैटर्न है। और इस कार का प्राइस है वन ट्वेंटी रुपीज। पहले मैं आपको इसका बॉक्स दिखाता हूं गाइस, ये देखो कुछ इस तरह का इसका बॉक्स है। यहां पे लिखा है एफ वन टम्बलिंग कार, है ना। और गाइस इसकी सबसे अमेजिंग बात है ना, ये चारों साइड से चलती है, इसलिए इसको टम्बलिंग कार कहा जाता है। आप देख सकते हैं यहां पर इसका पूरा पैटर्न बना हुआ है, यहाँ पे टम्बलिंग कार लिखा हुआ है। ये आपको ग्रीन येलो कलर में अवेलेबल हो जाएगी, है ना। अब मैं आपको बताता हूं ये चलती कैसे है। देखो इसको मैं एक साइड राइट की तरफ चलाऊं तो राइट की तरफ भी चलती है, लेफ्ट की तरफ चलाऊं लेफ्ट की तरफ भी चलती है, और अगर मैं इसको घुमा के चलाऊं तो भी ये चलती है। देखो सारे टायर इसके घूमते हैं, जो इसकी सबसे ज्यादा स्पेशल बात है। देखो और आप इसको बहुत ज्यादा स्पीड में भी चला सकते हैं, बट इसको पुश करके ही चलाना होता है। आपको सिंपली इसको फर्श पे रखना है, धक्का मार के चलाना है। और गाइस ये दीवार के ऊपर चढ़ के पलट कर वापिस आ जाएगी। ये देखो कुछ इस तरह से, देखो ये देखो कुछ इस तरह से गाइस ये घूम घूम के पलट के दीवार से वापिस आ जाती है। और गाइस फर्श पे गिर गई है, ये देखो, है ना, बहुत ही प्यारी सी कार है। और गाइस आप देख सकते हैं मैं इसको थोड़ा सा चला के देख रहा हूं ये किस तरह से स्टंट करती है, मजा आ गया गाइस, है ना। बहुत ही प्यारी छोटी सी कार है, इतने कम प्राइस में इतनी पावरफुल कार है गाइस, वो भी बिना रिमोट कंट्रोल के। इसको यूज करने में काफी ज्यादा मजा आएगा और छोटे बच्चों के लिए तो बहुत ही स्पेशल टॉय है ये, है ना, क्योंकि इसके चारों टायर घूमते हैं और ये अल्टा पल्टी बहुत अच्छे तरीके से करती है। तो इसको मैं रख लेता हूं यहां पर। अब मैं आपको दिखाता हूं एक spiderman टॉय। गाइस ये देखो हमारे पास यहाँ पर एक spiderman वाला बहुत ही प्यारा सा, ये देखो Spinner है ना, ये रहा Spinner और ये रहा लॉन्चर। और गाइस इसका प्राइस है वन ट्वेंटी रुपीज। इसके अंदर ना यहाँ पर लाइट जलती है और बहुत ही प्यारा साउंड आता है, है ना। इसको मैं आपको घुमा के दिखाता हूं, ये देखो। और गाइस यहां से हमें इसको ऐसे रेडी करना पड़ता है और रेडी करने के बाद ऐसे घुमाना होता है। मैं आपको दिखाता हूं, थ्री टू वन गो। ये देखो है ना। तो हाथ पे चलाया तो अच्छे से नहीं चल रहा है, लेकिन गाइज आप देख सकते हैं फर्श पे अगर मैंने इसको चलाया है तो गाइज आप देख सकते हैं कितना अमेजिंग ही लग रहा है। इसका साउंड भी बहुत ही अच्छा है, इसकी लाइटिंग भी बहुत ही अच्छी है, लेकिन दिन में इसकी लाइटिंग ज्यादा अच्छे तरीके से नहीं दिखाई देती है। लेकिन गाइज ये देखो अंधेरे में आप देख सकते हैं इसकी लाइटिंग का इफेक्ट कितना ज्यादा है, है ना। बहुत ही अच्छी लगती है गाइज इसकी लाइट, और उसका साउंड साथ में बहुत ही अमेजिंग इफेक्ट बनाता है। सो गाइस ये spiderman वाला Spinner मुझे बहुत ज्यादा पसंद है, क्योंकि अंधेरे में तो ये ज्यादा ही कूल लग रहा है गाइज, आप देख ही सकते हैं, है ना। सो गाइस वन ट्वेंटी रुपीज के हिसाब से मुझे बहुत ही अमेजिंग टॉय लगा, और उसकी लाइटिंग जब जलती है ना तो गाइस ये बहुत ही प्यारा लगता है। इसको गाइस मैं रख लेता हूं यहां पर वापिस से। और इसके बाद गाइस मैं आपको दिखाता हूं BEN10 वाला टॉय। हमारे पास यहां पर BEN10 वाली एक Bubble Gun, ये देखो यहाँ पे Bubble Gun लिखा हुआ है, है ना। और यहाँ पे BEN10 का पूरा पैटर्न बना हुआ है गाइस, ये देखो BEN10 के सारे कैरेक्टर बने हुए हैं, यहाँ पर भी बने हुए हैं, और कैसे कैसे इस गन को यूज करना है यहाँ पर सारे स्पेसिफिकेशन लिखे हुए हैं। इस गन का प्राइस है टू हंड्रेड रुपीज, जिसके अंदर से आप बबल्स बना सकते हैं। तो मैं इसको ओपन करके आपको दिखाता हूं कि गाइस हमारी Bubble Gun एक्चुअल में कैसी दिखाई देती है। और गाइस यहां से मैं इसको ओपन कर रहा हूं तो गाइस इसकी पैकिंग भी देख सकते हैं, बहुत ही अमेजिंग इसकी पैकिंग है। ये देखो यहां से मैं एलिफेंट शेप में कुछ इस तरह की Bubble Gun देखने मिलती है, और एक कुछ इस तरह की बॉटल देखने मिलती है जिसके अंदर लिक्विड होता है, ये देखो, है ना। तो पैकिंग को तो मैं कर देता हूं साइड में। ये है हमारा एक्चुअल टॉय, है ना, जिसको गाइस कुछ इस तरह से चलाया जाता है, देखो, है ना। अगर आप इसको ऐसे करोगे ना, आगे से हवा निकलती है यहां से, इसके अंदर मोटर लगी है जिसकी वजह से गाइस बबल्स बनते हैं। और हमारी ये लिक्विड वाली बॉटल है जिसके ऊपर पूरा BEN10 का पैटर्न बना हुआ है। तो इसको मैं यहां पे रखता हूं और इसको ओपन करके देखते हैं गाइस। ये देखो इसके ऊपर ना यहाँ पे पैकिंग कर रखा है इसको, तो मुझे इसे ओपन करना पड़ेगा। देखते हैं गाइस ओपन होता है या नहीं होता है। सो गाइस इसको कट करना पड़ेगा, एक सेकंड का वेट करो। सो गाइस ये देखो इसको मैंने ओपन कर लिया, तो इसके अंदर ना सोप है, सोप वाटर मतलब झाग वाला पानी। तो गाइस हमें सिंपली करना है कि इसको हाथ में उठाना है और इसके अंदर डिप करना है कुछ इस तरह से, देखो। और यहां से इसके बटन को दबाना गाइस, ये देखो, ये देखो गाइस, वाओ कितने बड़े बड़े बबल बन रहे हैं गाइस, आप देख सकते हैं, है ना। तो काफी प्यारी गन है, अगर आपको बबल मशीन गन यूज करना पसंद हो ये चीज आपको जरूर ट्राई करनी चाहिए। आप स्क्रीन में देख सकते हैं काफी अच्छे बबल बन रहे हैं गाइस इसके अंदर से, है ना। ये देखो अगर आप जल्दी जल्दी दबाओगे तो ज्यादा ज्यादा बॉल बनेंगे, और धीरे धीरे दबाओगे तो छोटे छोटे बड़े बड़े बबल बनेंगे गाइस। ये देखो मैं धीरे धीरे दबा रहा हूं तो गाइस आप देख सकते हैं कितना बड़ा बॉल बना है। और क्या देखो जल्दी जल्दी दबा के दिखाता हूं, ये देखो, ये देखो जल्दी जल्दी दबाने पे छोटे छोटे बबल्स बनते हैं। तो काफी प्यारी गन है गाइस ये BEN10 वाले पैटर्न में बबल मशीन गन। ये तो गाइस मुझे सच में बहुत ज्यादा पसंद आई। अगर आपको भी इस तरह से बबल मशीन गन चलाना पसंद है, यानी कि बबल्स बनाना पसंद है, तो ये चीज आपको जरूर पसंद आई होगी। और इसके बाद गाइस मैं आपको दिखाता हूं BEN10 वाले टॉय। ये देखो मेरे पास है BEN10 वाली एक बहुत ही प्यारी सी Watch, है ना, जो कि साउंड एंड लाइट वाली Watch है। इसका प्राइस है हंड्रेड रुपीज। और अगर आप इस Watch को अपने हाथ में पहनोगे तो गाइज आप इसका डिजाइन देख सकते हैं, बहुत ही क्रेजी इसका डिजाइन है। और इसके डिजाइन की वजह से ही इसको सबसे ज्यादा पसंद किया जाता है। इसके पट्टे पे आप देख सकते हैं यहाँ पे spiderman का पैटर्न बना है, यहाँ पर भी spiderman का पैटर्न बना हुआ है। ओवरऑल ये Watch हंड्रेड रुपीज के हिसाब से बहुत ज्यादा प्यारी है। डिजाइन आप देख सकते हैं, यहां से ओपन करके आप इसके अंदर टाइम देख सकते हैं, आठ बज के चौवालीस मिनट हो रखे हैं। और यहां से देखो कुछ इस तरह से आप इसके टाइम को सेट भी कर सकते हैं। ऊपर वाले दो बटनों से बटन मतलब बटन दबाने पे टाइम सेट हो जाता है। इस वाले बटन को दबाने पे इसके अंदर लाइट जलती है और म्यूजिक आता है, जो कि अंधेरे में बहुत ज्यादा कूल लगेगा। ये देखो, है ना, अंधेरे में इसकी लाइटिंग का इफेक्ट आप देख सकते हैं कितना अमेजिंग है। और अंधेरे में ये Watch बहुत ज्यादा कूल लगेगी अगर आप इसको हाथ में पहनकर बटन दबाओगे, यानी कि इसकी लाइट सच में बहुत ज्यादा अमेजिंग है। हंड्रेड रुपीज के हिसाब से गाइस ये Watch मुझे पैसा वसूल लगती है, क्योंकि यहां पर जब इसको हाथ में पहनते हैं ना तो बहुत ज्यादा कूल दिखाई देती है, है ना। तो पैसा वसूल चीज है गाइस, इसको मैं यहां पे रख लेता हूं। और इसके बाद गाइस मैं आपको दिखाता हूं BEN10 वाला एक प्यारा सा एलियन। ये देखो हमारे पास है BEN10 वाला एक एलियन जो कि बहुत ही क्रेजी है। इसका डिजाइन देखो आप यहां से कितना खतरनाक है। यहां पर कांटे बने हुए, यहां पर भी कांटे बने हुए, इसके नीचे पैर बने हुए हैं। आप इसको ऐसे करके खड़ा भी कर सकते हो गाइस, ये देखो। लेकिन इसके अंदर कुछ खास बातें हैं। अब खास बात क्या है, सबसे पहले तो इसके अंदर लाइट जलती है, ये देखो, है ना, आप देख सकते हैं इसके अंदर लाइट जलती है, है ना। और दूसरी बात, इसको दबाने पे इसके अंदर से साउंड आता है, वाह। और तीसरी बात गाइस, आप इसको गेम की तरह खेल सकते हो, कुछ इस तरह से गाइस, ये देखो, है ना। इसको नीचे की तरफ फेंकोगे तो गाइस ये ऊपर की तरफ आ जाता है, क्योंकि इसके ऊपर रबर बैंड लगा हुआ है। तो काफी प्यारा गेम है गाइस ये, है ना। ये मुझे हंड्रेड रुपीज का मिला और हंड्रेड रुपीज के हिसाब से गाइस आप देख सकते हैं। और इसके अंदर जब लाइट जलती है तो और भी ज्यादा कूल लगेगा, अंधेरे में तो बहुत ही मस्त लगेगा गाइस ये, है ना। तो काफी प्यारा सा BEN10 वाला आइटम है, इसको मैं रख लेता हूं यहां पर। और इसके बाद गाइस हमारे पास है spiderman वाली एक बहुत बड़ी पेंसिल। ये देखो, ये बहुत ही क्रेजी टॉय है गाइस, आप इसका डिजाइन देख सकते हैं कितना अमेजिंग है। यहाँ पर spiderman का बहुत ही ब्यूटीफुल पैटर्न बना हुआ है इसके ऊपर, आप देख सकते हैं, है ना। और ये एक पेंसिल है, आप इसको ऐसे पकड़ के यूज कर सकते हैं। लेकिन इसकी खास बात क्या है कि गाइस ये पेंसिल जैसा दिखाई तो देता है, लेकिन ये पेंसिल नहीं है, ये पेंसिल बॉक्स है। मैं आपको इसको ओपन करके दिखा देता हूँ। ये देखो, यहाँ पे इसके ऊपर चैन लगी है। चैन को ओपन करने के बाद गाइस आप देख सकते हैं इसके अंदर कितना ज्यादा स्पेस है, यानी कि आप इसके अंदर बहुत ज्यादा क्वांटिटी में सामान रख सकते हैं। इसको आप Geometry box की तरह जब यूज करोगे तो इसके अंदर बहुत ज्यादा क्वांटिटी में सामान आ जाएगा। और इसकी चैन को बंद करने के बाद गाइस आप देख सकते हैं कितना अमेजिंग है। यहां पर भी इसके ऊपर spiderman का पैटर्न बना हुआ है, यहां पर इसके ऊपर धागा लगा हुआ है ताकि आप इसको आराम से लटका के ले जा सकें, है ना। तो काफी प्यारा पेंसिल है ये, आपको हंड्रेड रुपीज के आसपास आराम से अवेलेबल हो जाएगा। इसको मैं यहां पे रख लेता हूं। और हमारे पास है गाइस ये देखो BEN10 वाली एक प्यारी Sword, यानी कि तलवार। जी हाँ गाइस, ये BEN10 वाली तलवार है। यहां पर आप देख सकते हैं लिखा है BEN10 alien force, है ना। इसके अंदर लाइट भी जलती है और दूसरी साइड से भी आप देख सकते हैं सेम पैटर्न है। और BEN10 वाली तलवार की क्वालिटी देखो, वाह कितनी औसम है। यहां पर एक बटन है, बटन को दबाने पे ना इसके अंदर तीन अलग अलग साउंड आते हैं। देखो एक बार मैंने बटन दबाया तो कितना प्यारा साउंड आया, और दूसरी बार बटन दबाने पे देखो ऐसा साउंड आता है, ये देखो, है ना, तीन अलग अलग तरह के साउंड आते हैं। और उसके अंदर जब लाइट जलती है वो अंधेरे में बहुत ज्यादा कूल लगेगी। लाइटिंग का इफेक्ट आप देख सकते हैं, पूरी तलवार में ऊपर तक जाता है गाइस। ये देखो, ये देखो, है ना। तो काफी प्यारी सी ये Sword है जो कि मुझे पर्सनली बहुत पसंद आई। इसके अंदर से जो साउंड आ रहा है ना वो और भी ज्यादा इसको अमेजिंग बना देता है। तो काफी प्यारी लगी। ये आपको मिल जाएगी टू हंड्रेड रुपीज के आसपास। इसको मैं रख लेता हूं वापिस यहां पर। अब मैं आपको दिखाता हूं spiderman वाला एक बहुत ही प्यारा सा अमेजिंग सा आइटम जो कि है गाइस एक spiderman वाला शार्पनर। जी हाँ guys, this is a Spiderman sharpener. इसका साइज आप देख सकते हैं कितना बड़ा इसका साइज है। यहाँ पे इसके पीछे हैंडल लगा है, यहाँ से हैंडल घुमाने पे पेंसिल को शार्प करता है और पेंसिल को हमें इसके अंदर छेद में डालना पड़ता है, यहाँ पर जो इसका फेस है, और यहाँ से इसके अंदर से कचरा बाहर आ जाता है। ये देखो, पहले भी इसके अंदर कचरा है क्योंकि मैंने इससे पहले ही पेंसिल को शार्प किया है। ये देखो काफी सारा कचरा इसके अंदर ऑलरेडी है। तो मैं आपको एक पेंसिल शार्प करके दिखा देता हूं। ये देखो मेरे पास एक पेंसिल है जिसकी टिप आगे से फिलहाल टूटी हुई है, है ना। अब मैं इसको इसके अंदर डालूंगा। ये देखो यहां से मैंने इसको इसके अंदर डाल दिया। अंदर डालने के बाद आपको पेंसिल को अच्छे से सेट कर देना और हैंडल को घुमाना है कुछ इस तरह से। और हैंडल घुमाने के बाद में जब आपका हैंडल स्मूथ हो जाएगा तो ऑटोमेटिकली आपको पता चल जाएगा आपकी पेंसिल शार्प हो गई। देखो अब हैंडल स्मूथ हो गया यानी कि पेंसिल शार्प हो गई है। ये देखो भाई पेंसिल की टिप आप देख सकते हैं कितनी ज्यादा कूल लग रही है। तो गाइस ये spiderman वाला शार्पनर तो बहुत ही ज्यादा अच्छे तरीके से वर्क करता है। नॉर्मल जो शार्पनर होता है ना पांच दस रुपए वाला, वो इतना अच्छे तरीके से पेंसिल को शार्प नहीं कर पाएगा जितना इसने किया है। तो गाइस ये तो सच में पैसा वसूल चीज निकली है ना। ये spiderman आपको वन फिफ्टी रुपीज के आसपास मिल जाएगा। सो गाइस मुझे तो ये बहुत ज्यादा पसंद आया। नॉर्मल शार्पनर का साइज इतना बड़ा होता है, इसका तो गाइस दस गुना बड़ा है और डिजाइन भी बहुत ज्यादा क्रेजी है, है ना। और गाइस अगर आप चाहते हैं कि आपको शाउट आउट मिले तो अपना नाम अभी अभी कॉमेंट में लिख दो, क्योंकि बाद में आप भूल जाओगे। और इसके बाद गाइस मैं आपको दिखाता हूं BEN10 वाला एक बहुत ही प्यारा वॉकी टॉकी सेट जो मुझे मिला फाइव हंड्रेड रुपीज में। जी हाँ गाइस, इस वॉकी टॉकी सेट का प्राइस है फाइव हंड्रेड रुपीज। दो पेयर मुझे मिले हैं, यानी कि दोनों को आपको एक साथ यूज करना पड़ेगा। इसके अंदर ना गाइस बैटरी डली होती है जिसको आप चार्ज भी कर सकते हैं, और वो बैटरी आपको फिफ्टी रुपीज की मिल जाएगी। फिफ्टी की इसमें डलेगी, फिफ्टी की इसके अंदर डलेगी, और एक काफी अमेजिंग तरीके से वर्क करता है। यहां पर इसके ऊपर आप देख सकते हैं कितना प्यारा दोनों साइड से पैटर्न बना हुआ है, है ना। और इसके ऊपर एंटीना लगा जो कि कुछ इस तरह से बैंड भी हो जाता है। आप इसको कितना भी बैंड कर सकते हैं गाइस, ये देखो, है ना, कितना भी फोल्ड कर सकते हैं एंटीना को। और आप इस एंटीना को मोड़ने के बाद आप इसको अपनी पॉकेट में रख सकते हैं। और यहाँ पे इसके पीछे हुक बना हुआ है जिससे आप इसको अपनी पैंट में भी लटका सकते हैं। दोनों के पी-, पीछे सेम पैटर्न बना हुआ है, है ना। अब मैं आपको ये वॉकी टॉकी ऑन करके दिखाता हूं। देखो यहाँ पे ऑन का बटन है दोनों के ऊपर, और यहाँ पे जो बटन है इस बटन को दबाने से, इस बटन को दबाने से आप इस वॉकी टॉकी में बोलोगे तो इसके अंदर साउंड आएगा, इसके अंदर बोलोगे तो इसके अंदर साउंड आएगा। मैं आपको दिखाता हूं, देखो यहाँ से मैंने इसको ऑन कर लिया, ये देखो दोनों को मैंने ऑन कर लिया। अब मैं आपको बोल के दिखाता हूँ, देखो हेलो हेलो, ये देखो
Hello hello, tango Charlie tango Charlie, one two four one two four, कहाँ हो तुम? टैंगो चार्ली जवाब दो जवाब दो।
सो गाइस आप देख सकते हैं इस वॉकी टॉकी में मैं बोल रहा हूँ तो इसके अंदर साउंड आ रहा है, देखो
Hello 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 hello, how are you, आपका नाम क्या है, जल्दी जल्दी बताओ,
है ना। तो गाइस आप देख सकते हैं वॉकी टॉकी बहुत अच्छे तरीके से वर्क कर रही है। अगर आप इसको एक घर के अंदर 100 मीटर की रेंज में यूज करोगे तो आराम से आप इसको यूज कर पाओगे, आराम से आप एक दूसरे से बात कर सकते हो, है ना। तो गाइस ये पैसा वसूल चीज है और इसकी बैटरी डाउन होने के बाद आप इसकी बैटरी को चार्ज भी कर सकते हो। और यहां पर आप देख सकते हैं Ben 10 Omniverse walkie talkie clear sound यहां पर लिखा है। पांच सौ रुपए की वॉकी टॉकी है गाइस, लेकिन पांच सौ रुपए में ये पैसा वसूल चीज है क्योंकि अच्छे तरीके से वर्क करती है। इसको मैं यहां पे रख लेता हूं। और इसके बाद गाइस मैं आपको दिखाता हूं हमारे पास ना spiderman वाली गन भी है। ये देखो हमारे पास यहाँ पर एक प्यारी सी spiderman वाली गन। और गाइस मैं आपको इसके अंदर से इसकी गोलियां निकाल के और गन निकाल के दिखाता हूं, है ना। अगर आपको गन चलाना पसंद है तो गाइस ये चीज आपको हंड्रेड परसेंट पसंद आएगी। ये मुझे मिली है हंड्रेड रुपीज में। हंड्रेड रुपीज के हिसाब से गाइस ये काफी प्यारी गन है, यहाँ पर आप देख सकते हैं। इसके साथ हमें कुछ इस तरह की सॉफ्ट बुलेट देखने मिलती है जो कि चिपक भी जाती है, और कुछ इस तरह की गन देखने को मिलती है। देखो यहाँ पे spiderman बना हुआ और यहाँ पे spiderman का पैटर्न भी बना हुआ है, ये देखो, है ना। इसको चलाते कैसे हैं, यहाँ से हमें इसके अंदर बुलेट डालनी है। ये देखो यहां से हमने इसके अंदर बुलेट डाली, इसको पीछे खींचा और थ्री टू वन गो। ये देखो गाइस गोली यहां पे आके चिपक गई है, है ना। तो कुछ इस तरह से गन वर्क करती है, मैं आपको दिखा देता हूं। ये देखो ये फिर से मैंने इसके अंदर गोली डाली, इसका पीछे ट्रिगर खींचा, थ्री टू वन गो। ये देखो गाइस दोनों गोली यहाँ पे आके चिपक गई है, यानी कि इसका निशाना भी बहुत तगड़ा है, है ना। ये देखो ये मैंने गोली को इसके अंदर डाला, पीछे की तरफ लोड किया और थ्री टू वन गो। ये देखो गाइस एक गोली बाहर चली गई है, वो चिपकी नहीं, है ना। तो गाइस आप देख सकते हैं किस तरह से ये गन वर्क करती है। बहुत ही कम प्राइस में बहुत ही अमेजिंग चीज है। और इसकी सॉफ्ट बुलेट का सबसे ज्यादा फायदा है कि अगर आप इसको किसी के फेस की तरफ चलाओगे ना तो उसको चोट नहीं लगेगी। और गन का डिजाइन और साइज भी आप देख सकते हैं काफी अमेजिंग है। तो गाइस ये गन तो मुझे सच में बहुत ज्यादा पसंद आई, इसको मैं साइड में रख लेता हूं। और इसके बाद मैं आपको दिखाता हूं BEN10 वाला एक आइटम, तो वन बाय वन दिखा रहा हूं, है ना। तो वीडियो को बिल्कुल भी स्किप मत करना। मेरे पास एक BEN10 वाली प्रोजेक्टर Watch, यहाँ पे आप देख सकते हैं BEN10 अल्टीमेट एलियन लिखा हुआ है, यहाँ पे BEN10 बना हुआ है। उसके स्क्रीन पर भी यहाँ पर आप देख सकते हैं कितना प्यारा BEN10 का पैटर्न है। और कुछ इस तरह की ओवरऑल ये दिखाई देती है। ये वाली Watch आपको हंड्रेड रुपीज के आसपास मिल जाएगी, क्योंकि ये बहुत पहले टाइम से चलती आ रही है ना गाइस, तो इसका प्राइस कम हो गया है। इसके पीछे यहाँ पे स्ट्रैप लगा होता है कुछ इस तरह का, ताकि इसकी बैटरी डाउन ना हो जाए। तो स्ट्रैप को मैंने हटा दिया। और गाइस अब मैं आपको इसका प्रोजेक्टर भी यूज करके दिखाऊंगा, क्योंकि एक प्रोजेक्टर Watch है। इसका डिजाइन आप देख सकते हैं BEN10 वाले पैटर्न में, ये बहुत ही क्रेजी चीज है। अगर आप BEN10 कार्टून देखते हैं तो आपको ये हंड्रेड रुपीज की Watch जरूर ट्राई करनी चाहिए। अगर आप इसको हाथ में पहनोगे तो आप इसका डिजाइन देख सकते हैं कितना अमेजिंग है। बहुत ही बड़ा इसका ये पूरा स्क्रीन है, आप देख सकते हैं, है ना। तो गाइस मुझे तो पर्सनली ये बहुत ज्यादा पसंद आई। और इसके ऊपर यहाँ पे दो बटन बने हैं छोटे छोटे, इन बटन को दबा के आप कुछ इस तरह से टाइम सेट कर सकते हैं, है ना। और यहाँ पे जो बटन है, इस बटन को दबाने पे इस प्रोजेक्टर के अंदर से लाइट बाहर आती है गाइस, ये देखो, और अगर मैं बटन दबा रहा हूं तो लाइट बाहर आ रही है, आप देख सकते हैं, है ना। और अगर उसकी रोशनी को अगर आप हाथ पे मारोगे तो कुछ इस तरह से आपको अपने हाथ पर लाइट दिखाई देगी। और अगर आप इस रोशनी को दीवार पे मारोगे अंधेरे में तो आपको कैरेक्टर दिखाई देंगे, है ना। तो चलो गाइस इसको अंधेरे में यूज करके देखते हैं। और गाइस ये देखो, मैं इसको दबा रहा हूं बटन को, तो गाइस आप देख सकते हैं इसके ऊपर कितना अमेजिंग लाइट का इफेक्ट आ रहा है, है ना, जो कि काफी ज्यादा कूल लग रहा है। और कुछ इस तरह से इसके अंदर से रोशनी बाहर आती है। और अगर आप रोशनी को दीवार पर मारोगे तो गाइस आप देख सकते हैं कितना प्यारा कैरेक्टर आपको दीवार पर दिखाई दे रहा है, है ना। तो गाइस इसके अंदर ना BEN10 वाले टोटल 24 कैरेक्टर आपको दीवार पर दिखाई देंगे। 24 बार आपको बटन दबाना है, हर बार आपको एक अलग कैरेक्टर दीवार पर दिखाई देगा, जो कि काफी ज्यादा कूल लगता है। तो गाइस ये बहुत ही प्यारी BEN10 Watch है, है ना, आप देख ही सकते हैं। मुझे तो गाइस ये पर्सनली बहुत ज्यादा पसंद आई। बटन दबाते जाओ और कैरेक्टर चेंज होते जाते हैं। और हाथ में पहनने पे जो इसका ग्रीन BEN10 वाला लुक है वो तो है ही अपने आप में बहुत ही ज्यादा स्पेशल। इसको मैं यहाँ पे रख लेता हूँ। और हमारे पास BEN10 वाली एक और Watch है गाइस, ये देखो, है ना, ये spiderman वाली Watch की तरह है। ये देखो, ये spiderman वाली है, ये BEN10 वाली, और दोनों आप साथ में देख सकते हैं। तो ये spiderman वाली तो मैंने आपको पहले ही दिखा दी है, मैं आपको BEN10 वाली दिखा रहा हूं, जो कि कुछ ऐसी दिखाई देती है। यहाँ पे पट्टे के ऊपर लिखा है BEN10 Omniverse. यहाँ पे देखो BEN10 का एलियन भी बना हुआ है। यहाँ पे देखो, यहाँ पर BEN10 बना हुआ है। और अगर आप इस Watch को हाथ में पहनोगे तो गाइस इसका भी लुक देख सकते हैं कितना प्यारा लग रहा है, है ना। BEN10 का फेस देखो कितना ज्यादा कूल लग रहा है गाइस। और इसका प्राइस भी हंड्रेड रुपीज। यहां से ओपन करके आप इसके अंदर टाइम वगैरह सेट कर सकते हैं गाइस। ये देखो दो बज के एक मिनट हो रहा है, ऊपर के दोनों बटन दबाने पे कुछ इस तरह से टाइम को आप सेट कर सकते हो। और गाइस नीचे वाले बटन को दबाने पे इसके अंदर से म्यूजिक आता है और लाइट जलती है गाइस, ये देखो। और अंधेरे में ये लाइट बहुत ज्यादा पावरफुल होगी, जो कि आपको यहां पर टाइम देखने में हेल्प करेगी। ये देखो यहां पर लाइट जल रही है ना, तो अंधेरे में आप इसके अंदर टाइम आराम से देख पाओगे। तो काफी प्यारी Watch है, जो कि हाथ में पहनने पे सबसे ज्यादा कूल लगती है गाइस, क्योंकि BEN10 का जो क्यूट सा फेस है मुझे बहुत ज्यादा पसंद है। आप देख सकते हैं, मजा आ गया। हंड्रेड रुपीज इस Watch का भी प्राइस है। इसको मैं यहां पे रख लेता हूं। और इसके बाद गाइस मैं आपको दिखाता हूं BEN10 वाली एक जंबो Geometry box. ये देखो BEN10 नहीं spiderman वाली। देखो मेरे पास spiderman वाला जंबो Geometry box है और थोड़े छोटे साइज का BEN10 में भी है, मैं आपको वो भी दिखाऊंगा। यहां पर आप देख सकते हैं spiderman का कितना प्यारा पैटर्न बना हुआ है, ये देखो बहुत ही अमेजिंग Watch है, मतलब Geometry box है। इस Geometry box का प्राइस है थ्री फिफ्टी रुपीज। जी हाँ गाइस, तीन सौ पचास रुपए इसका प्राइस है। नेम एंड क्लास यहाँ पे आप लिख सकते हैं। दोनों साइड से आप देख सकते हैं कि इस तरह की ये दिखाई देती है। और इसके फीचर्स मैं आपको बताता हूं, इसके अंदर काफी सारे फीचर्स हैं। सबसे पहले तो आपको यहाँ पे कैलकुलेटर देखने को मिलता है। बटन को दबाने पे देखो कैलकुलेटर ऑन हो गया, और देखो कैलकुलेटर के सारे बटन अच्छे तरीके से वर्क करते हैं, है ना। तो मैं आपको कैलकुलेशन करके दिखाता हूं। Five multiply by six is equal thirty आना चाहिए। ये देखो कैलकुलेटर अच्छे तरीके से वर्क कर रहा है। देखो five multiply by nine 45 आना चाहिए गाइस। ये देखो कैलकुलेटर अच्छे तरीके से वर्क कर रहा है और यहाँ पे कैलकुलेटर को आप ऑफ भी कर सकते हो गाइस। ये देखो कैलकुलेटर मैंने बंद कर दिया है। यहाँ पर spiderman का बहुत ही प्यारा पैटर्न बना हुआ है और यहाँ पे देखो एक दो तीन चार, चार बटन इसके ऊपर बने, चारों बटन दबाने पे एक में शार्पनर ओपन होता है। यहाँ पे इसके साइड में आप इरेजर भी रख सकते हो। यहाँ पे बटन दबाने पे यहाँ पर एक ट्रे ओपन होती है, इसके अंदर भी आप कॉइन्स, इरेजर वगैरह रख सकते हो। और यहाँ पर दो बटन दबाने पे दो डिफरेंट ट्रे ओपन होती है, इनके अंदर भी आप सामान रख सकते हो। तो काफी बड़ा जंबो Geometry box है। और अगर हम इसको यहाँ से ओपन करें तो गाइज ये देखो यहाँ पे पेन पेंसिल कलर होल्डर देखने को मिलता है। यहाँ पे इसके अंदर एक सीक्रेट स्पेस भी है गाइज, ये देखो यहाँ पे सीक्रेट स्पेस है, इसके अंदर आप पैसे वगैरह छुपा कर रख सकते हो। यहाँ पर एक बटन है, बटन को दबाने पे कुछ इस तरह से एक बड़ी ट्रे ओपन होती है और यहाँ पे कलर होल्डर आपको देखने को मिलता है। तो टोटल 10 अलग अलग जगह से Geometry box ओपन होता है। मैं आपको काउंट कराता हूँ गाइस, ये देखो एक तो guys pen pencil colour holder है, दो है ना, यहाँ से मैं इसको बंद कर देता हूँ, तीन चार पांच छह सात आठ और एक ये नौ है ना। और दूसरी साइड से देखेंगे तो गाइस यहां पर भी आप इसको ओपन कर सकते हैं। टोटल 10 अलग अलग जगह से ओपन होता है और पीछे भी आप देख सकते हैं कितना ज्यादा स्पेस है, है ना। यहां पर आप इरेजर, कॉइन वगैरह रख सकते हैं, शार्पनर रख सकते हैं, यहां पर स्केल, कंपास वगैरह सब कुछ रख सकते हैं। तो काफी प्यारा बड़ा जंबो Geometry box है जो कि spiderman वाले पैटर्न में आता है और थ्री फिफ्टी रुपीज इसका प्राइस है। इसको मैं यहां पर रखता हूं। अब मैं आपको दिखाता हूं spiderman वाले पैटर्न में पेंसिल बॉक्स। गाइस ये देखो है ना, इसके ऊपर कितना प्यारा spiderman का पैटर्न बना हुआ है। और मेरे पास ये दो अलग-अलग डिजाइन में है गाइस, ये देखो इनका प्राइस है थ्री हंड्रेड, थ्री हंड्रेड रुपीज और दोनों का डिजाइन आप देख सकते हैं कितना अलग-अलग है। पीछे से आप देख सकते हैं बिल्कुल प्लेन है, बट इनकी क्वालिटी और इनका डिजाइन सच में नेक्स्ट लेवल है। ये तो गाइस मुझे बहुत ज्यादा पसंद है क्योंकि इसका डिजाइन मुझे सबसे ज्यादा अच्छा लगता है। तो गाइस मैं आपको फिलहाल ये दिखाता हूं, अंदर से ना दोनों सेम टू सेम होते हैं। तो मैं आपको ये वाला दिखा रहा हूं, यहां से मैं इसको ओपन कर रहा हूं तो गाइस ये देखो इसके अंदर आपको कुछ इस तरह से स्पेस देखने को मिलता है जिसके अंदर मैंने कुछ सामान रखा हुआ है ताकि मैं आपको दिखा सकूं कि सामान को इसके अंदर कैसे लगा सकते हैं। देखो सबसे पहले यहां पर एक चैन है, <clears throat> इस चैन के अंदर मैंने छोटा मोटा सामान रखा है, जैसे कि एक spiderman वाली डायरी है और एक spiderman वाला छोटा पेन है। देखो ये सारा सामान इसके अंदर रखने के बाद इसके अंदर ना आप चैन लगा दोगे तो सामान इधर उधर नहीं भागेगा गाइस, ये देखो है ना, सामान यहां पर सीक्रेटली सेफ हो जाएगा। और यहां पर इसके अंदर पेन पेंसिल कलर होल्डर है, इसके अंदर मैंने पेंसिल को लगा दिया तो गाइस देखो पेंसिल इधर उधर नहीं भागेगी, ना ही Geometry box से बाहर गिरेगी। और इसके नीचे भी आपको स्पेस देखने को मिलता है। तो काफी प्यारा है गाइस, ये मुझे पर्सनली बहुत ज्यादा पसंद आया है ना। थ्री हंड्रेड रुपीज का ये Geometry box है, Geometry box भी कह सकते हैं, वैसे तो इसको पेंसिल बॉक्स कहा जाता है। और सेम इसी तरह से मैंने आपको ये वाला दिखाया ना, सेम इसी तरह से ये भी अंदर से, मैं आपको इसको भी ओपन करके दिखाता हूं, बाद में आपको ऐसा ना लगे कि ओपन नहीं करके दिखाया। गाइस ये देखो अंदर से सेम टू सेम है। इस बड़े जंबो पेंसिल बॉक्स के अंदर ना आप तीन Geometry box का सामान रख सकते हो, इतना ज्यादा स्पेस हमें इसके अंदर देखने को मिलता है। तो इसको मैं यहां पे रख लेता हूं। अब मैं आपको दिखाता हूं BEN10 वाली चीजें गाइस। ये देखो मेरे पास, मेरे को जो Geometry box है, Geometry box दिखाता हूं आपको पहले।
हमारे पास है BEN10 पैटर्न वाला एक जंबो Geometry box है ना। यहाँ पर आप देख सकते हैं BEN10 का कितना प्यारा पैटर्न बना हुआ है और दूसरी साइड से भी आप देख सकते हैं यहाँ पर भी BEN10 का पैटर्न बना हुआ है। इसके ऊपर भी कैलकुलेटर है, उसका प्राइस था थ्री फिफ्टी रुपीज, इसका प्राइस है टू फिफ्टी रुपीज क्योंकि इसका साइज छोटा है। यहाँ पर आप देख सकते हैं कैलकुलेटर है जो कि बिल्कुल अच्छे तरीके से वर्क करता है गाइस। ये देखो इसके सारे बटन मैंने दबाए तो सारे बटन अच्छे तरीके से वर्क कर रहे हैं। यहाँ पे ऑफ का बटन है, इसको मैंने ऑफ कर लिया है। इसके ऊपर भी गाइस ये देखो यहाँ पर BEN10 का पैटर्न बना है, चार बटन बने हुए हैं, चारों बटन से चार डिफरेंट कंपार्टमेंट हो तो ओपन होते हैं, एक शार्पनर का, एक इरेजर का, एक इस तरह का और एक ऐसा। और यहाँ से ओपन करने पे इसके अंदर भी आपको सेम स्पेस देखने को मिलता है। यहाँ पर पेन पेंसिल कलर होल्डर देखने को मिलता है। इसके अंदर आप पेंसिल को कुछ इस तरह से डाल के लगा सकते हैं ताकि वो इधर उधर ना भागे, है ना। तो काफी प्यारा Geometry box है गाइस ये भी। और इसको मैं बंद करूं तो गाइस इसको भी आप दूसरी साइड से ओपन कर सकते हैं। यहां पर आप काफी सारा सामान रख सकते हैं। यहां पर आप अपना नेम एंड क्लास लिख सकते हैं। और यहां पर देखो नेम एंड क्लास लिख सकते हैं। यहां पे वन से नाइन तक टेबल लिखा हुआ है गाइस, ये देखो वन से नाइन तक टेबल लिखा जो कि आपको स्टडी में हेल्प करेगा। तो गाइस कुछ इस तरह का ये Geometry box दिखाई देता है जो कि मुझे पर्सनली बहुत ज्यादा पसंद आया। इसको मैं यहां पे रख लेता हूं। और इसके बाद गाइस मैं आपको दिखाता हूं हमारे पास है ये देखो BEN10 वाले एलियन वाली बहुत ही प्यारी इरेजर। यहाँ पे लिखा out space friends eraser guys, ये देखो यहाँ पे इरेजर लिखा है। कुछ इस तरह का मैं इसके अंदर ग्रीन कलर का एलियन देखने को मिलता है जो कि ओवरऑल कुछ ऐसा दिखाई देता है। अगर मैं इसको ओपन करूं तो इसके अंदर की जो इरेजर है वो कैसी दिखाई देगी मैं आपको दिखा देता हूं और इसका प्राइस भी आपको बता देता हूं। हंड्रेड रुपीज इसका प्राइस है और हंड्रेड रुपीज में गाइज आपको देखने को मिलती है ये जंबो इरेजर जो कि कुछ इस तरह की दिखाई देती है। बहुत ही खतरनाक इसका लुक है जो कि मुझे पर्सनली बहुत ही ज्यादा अट्रैक्टिव लग रहा है गाइस। आप देख सकते हैं कितना अमेजिंग लग रहा है, है ना। तो काफी प्यारी सी गाइस ये इरेजर है जिसका डिजाइन बहुत ही बड़े खतरनाक एलियन जैसा दिखाई देता है। और अगर आप इसको ऐसे पकड़ के पेंसिल का लिखा हुआ इरेज करोगे ना तो हर एंगल से ये पेंसिल का लिखा हुआ इरेज करती है, जो कि मुझे पर्सनली बहुत ज्यादा पसंद है। डिजाइन और कलर आपने देख लिया कितना अमेजिंग है और प्राइस भी मैंने आपको बता दिया हंड्रेड रुपीज के आसपास आपको ये अवेलेबल हो जाती है, है ना। तो गाइज मैं इसको सेट कर देता हूं वापस से यहां पर। और इसके बाद गाइज मैं आपको दिखाता हूं BEN10 वाली शार्पनर। ये देखो मेरे पास है यहाँ पर BEN10 वाले दो अलग अलग शार्पनर, एक है गाइज कुछ इस तरह का एलियन जो कि आप डिजाइन देख सकते हैं कितना प्यारा लग रहा है, है ना, बहुत ही कूल लग रहा है और बहुत ही ज्यादा क्यूट सा भी लग रहा है। और अगर हम इसको ओपन करें तो गाइज ये देखो इसके अंदर आपको दो दो शार्पनर देखने को मिलते हैं जिससे आप पेंसिल को शार्प कर सकते हैं दो अलग अलग तरीके से। देखो एक लॉन्ग पॉइंट और एक शॉर्ट पॉइंट। इसको मैं बंद करता हूं तो गाइज आप देख सकते हैं इसके नीचे आपको शार्पनर के छेद दिखाई दे रहे हैं। यहां से पेंसिल डाल के आप पेंसिल को शार्प कर सकते हैं, जो कि बहुत ज्यादा कूल बात है, है ना। बहुत ही अमेजिंग सी चीज है गाइस ये। इसको मैं रख लेता हूं यहां पर। और हमारे पास कुछ इस तरह का एक और शार्पनर इरेजर का कॉम्बो है जो कि एलियन जैसा दिखाई देता है। ये देखो रोबोट जैसा दिखाई दे रहा है। अगर मैं इसको ओपन करूं तो यहां पर हमें इसके ऊपर दो दो इरेजर देखने मिलती है, क्यूट क्यूट सी छोटी छोटी सी, एक येरी और एक येरी। देखो दोनों इरेजर आप देख सकते हैं क्यूट, कितनी क्यूट दिखाई दे रही है।
और अगर हम इसको अंदर से ओपन करें तो गाइस ये देखो, इसके ऊपर आपको देखने मिलता है एक शार्पनर, यानी कि इससे आप पेंसिल को शार्प भी कर सकते हो और पेंसिल का लिखा हुआ इरेज भी कर सकते हो। डिजाइन आप देख सकते हैं कितना प्यारा लग रहा है, है ना। दोनों शार्पनर आप देख सकते हैं अलग अलग डिजाइन में बहुत ही ज्यादा कूल लग रहे हैं गाइस, ये देखो, है ना। तो इसको मैं रख लेता हूं यहां पर। और हमारे पास spiderman वाला शार्पनर इरेजर भी है, मैं आपको दिखा देता हूं। ये देखो, ये है spiderman वाली इरेजर, इसका प्राइस है टेन रुपीज। ये देखो कितनी क्यूट लग रही है, इससे भी आप पेंसिल का लिखा हुआ इरेज कर सकते हैं, है ना। इसको मैं रख लेता हूं यहां पर। और हमारे पास है ये देखो एक spiderman वाले डिजाइन वाला प्यारा सा शार्पनर। जी हाँ guys, this is a sharpener. इसका डिजाइन आप देख सकते हैं, इसकी आंखें आप देख सकते हैं कितनी ज्यादा क्यूट सी लग रही हैं। साइज आप देख सकते हैं, साइज ज्यादा बड़ा नहीं है, मेरे हाथ में कितना ज्यादा कूल लग रहा है। और ओवरऑल आप डिजाइन देख सकते हैं, यहां से पेंसिल डाल के आप पेंसिल को शार्प कर पाओगे। और गाइस ये देखो यहां पर कुछ इस तरह से दिखाई देता है, है ना, अंदर से। और शार्पनर आपको मैंने दिखाई दिया, कितना क्यूट लग रहा है। इसका प्राइस है फिफ्टीन रुपीज। इसको मैं यहां पर रख लेता हूं। और मैं आपको दिखाता हूं BEN10 वाले टॉय। ये देखो मेरे पास BEN10 वाली दो दो वॉचेज हैं। ये देखो इसको मैं रख लेता हूं पहले यहां पर। ये देखो मेरे पास BEN10 वाली दो दो वॉचेज हैं जो कि कुछ ऐसी दिखाई देती है। हंड्रेड हंड्रेड रुपीज से कम दोनों का प्राइस है। पट्टे पे आप देख सकते हैं BEN10 का पैटर्न है। यहां पर भी आपको अलग अलग BEN10 का पैटर्न दिख रहा है। और पट्टे पे भी आप देख सकते हैं बहुत ही अलग है। ये देखो इसके अंदर लाइट जलती है, साउंड आती है, है ना, कुछ इस तरह से। और यहां से ओपन करके आप इसको टाइम देख सकते हैं, जो कि काफी प्यारी वॉचेज हैं। अगर आपको BEN10 कार्टून पसंद है तो ये वॉचेज आपको जरूर ट्राई करनी चाहिए। इसको मैं रख लेता हूं वापस से यहां पर। और इसके बाद गाइस मैं आपको दिखाता हूं, हमारे पास है यहां पर एक फिडजेट Spinner. ये देखो BEN10 वाला फिडजेट Spinner जो कि कुछ ऐसा दिखाई देता है। डिजाइन आप देख सकते हैं, कलर आप देख सकते हैं कितना ज्यादा अट्रैक्टिव है, है ना। और ये आपको मिल जाएगा हंड्रेड रुपीज के आसपास। अगर आप इसको घुमाओगे तो गाइज ये देखो कुछ इस तरह से घूमता है। इसका डिजाइन और कलर सच में काफी ज्यादा कूल लगता है जब ये घूमता है। और उसकी स्पीड देखो गाइज आप, वाओ, बहुत ही ज्यादा स्पीड में घूमता है गाइज। इसको यूज करने में काफी ज्यादा मजा आता है क्योंकि इसका डिजाइन है ही इतना ज्यादा प्यारा। कलर आप देख सकते हैं, थोड़ा ये मेटल क्वालिटी में, थोड़ा प्लास्टिक क्वालिटी में। इस साइड से कुछ अलग मतलब डिजाइन दिखाई देता है, इस साइड से अलग डिजाइन दिखाई देता है। और घूमने पर आप देख सकते हैं कितना ज्यादा कूल लगता है। हंड्रेड रुपीज में गाइस ये इतना प्यारा फिडजेट Spinner है। अब मैं आपको एक और फिडजेट Spinner दिखा देता हूं गाइस, ये देखो दोनों का डिजाइन आप देख सकते हैं बिल्कुल अलग अलग है, है ना। इसका डिजाइन मुझे बहुत ज्यादा अच्छा लगा, लेकिन गाइस अब आप इसका डिजाइन देखो, इसका डिजाइन इससे भी ज्यादा अच्छा है, है ना। तो मैं आपको दोनों घुमा के दिखाऊंगा। ये देखो, वाओ, कितना ज्यादा कूल है गाइस, मजा आ गया। बहुत ही ब्यूटीफुल सा गाइस देखने में, है ना, और काफी ज्यादा अट्रैक्टिव भी लग रहा है। और अगर मैं इसको घुमा रहा हूं तो गाइस आप देख सकते हैं कितनी ज्यादा स्पीड में घूम रहा है, है ना। तो गाइस आप देख सकते हैं, ये देखो, एक तो मैंने इसको घुमाया और मैंने इसको घुमाया, और दोनों को आप देख सकते हैं घूमते टाइम कितने प्यारे लग रहे हैं। तो दो दो फिडजेट Spinner है और दोनों का प्राइस मैं आपको बताता हूँ, हंड्रेड हंड्रेड रुपीज इनका प्राइस है। तो इसको मैं रख लेता हूँ यहाँ पर। और अब मैं आपको दिखाता हूँ spiderman वाला एक बहुत ही प्यारा सा स्टेशनरी सेट। ये देखो यहाँ पे spiderman का पूरा पैटर्न बना हुआ है, यहाँ पे spiderman लिखा भी हुआ है, है ना। और स्टेशनरी सेट के अंदर आपको काफी सारी चीजें देखने को मिलेंगी।
और भी मेरे पास बहुत सारे टॉयज हैं, तो वीडियो को बिल्कुल भी स्किप मत करना। इसको मैंने कर लिया है ओपन और इसको मैं दिखाता हूं आपको कि हमें इसके अंदर क्या-क्या देखने को मिलता है। पहले मैं आपको इसका प्राइस बता दूं, टू हंड्रेड रुपीज के आसपास इसका प्राइस है। इसके अंदर हमें एक प्यारा सा शार्पनर देखने को मिलता है और एक ब्यूटीफुल सी कुछ इस तरह की इरेजर देखने को मिलती है जिसपे spiderman का पैटर्न बना हुआ है। और हमें इसके अंदर वैक्स क्रियॉन्स कलर देखने मिलते हैं। टोटल छह कलर हैं इस छोटी सी डिब्बी के अंदर। मैं आपको इसे ओपन करके दिखाता हूँ। ये देखो, ये देखो यहाँ पर इसके अंदर कुछ इस तरह के हमें कलर देखने को मिलते हैं जो कि आपकी ड्राइंग को नेक्स्ट लेवल बना देंगे, जो कि spiderman वाले पैटर्न में ही आपको मिलने वाले हैं। तो इसको मैं गाइस वापस से यहाँ पे लगा लेता हूँ और हमें इसके अंदर कुछ इस तरह से दो दो spiderman वाली पेंसिल देखने को मिलने वाली है गाइस, ये देखो, है ना। और एक प्यारा सा स्केल देखने को मिलने वाला है जो कि spiderman वाले पैटर्न में ही होगा, है ना। दोनों का डिजाइन आप देख सकते हैं पेंसिल और स्केल का। और यहां से आप इसके अंदर देख सकते हैं लास्ट में हमें देखने को मिलता है spiderman वाले पैटर्न वाला एक बड़ा Geometry box. तो पहले मैं इसको यहां पे रख लेता हूं। ये देखो मेटल क्वालिटी वाला Geometry box है, यहां पर आप देख सकते हैं spiderman का पैटर्न बना हुआ है, spiderman यहां पे लिखा भी हुआ है और दोनों साइड से Geometry box कुछ ऐसा दिखाई देता है। यहाँ पे एबीसीडी लिखी है कैपिटल में, वन से नाइन तक टेबल लिखा हुआ है जो कि बच्चों की स्टडी में हेल्प करेगा। और अगर हम इसको ओपन करें तो गाइज ये देखो इसके अंदर आपको कितना ज्यादा स्पेस देखने को मिलता है। तो गाइज ये बहुत ही प्यारा स्टेशनरी सेट है, इसको मैंने यहाँ पे रख लिया है। अब मैं आपको दिखाता हूँ हमारे पास है spiderman वाला एक बहुत ही प्यारा सोल्जर टॉय, ये देखो जो कि कुछ ऐसा दिखाई देता है। इसको मैं ओपन कर रहा हूँ, टू हंड्रेड रुपीज इसका प्राइस है। उसकी पैकिंग भी आपने देख लिया है कैसे कैसे इसको यूज किया जाता है। ये देखो यहां पर आप देख सकते हैं spiderman वाला ये टॉय है जो कि गोलियां चलाता है, ये देखो, है ना। सामने इसके कितनी बड़ी बंदूक लगी है और ओवरऑल ये कुछ ऐसा दिखाई देता है, है ना। बहुत ही प्यारा है टू हंड्रेड रुपीज के हिसाब से। यहाँ पे हमें इसके अंदर बैटरी डालनी होती है। देखो बैटरी मैंने ऑलरेडी डाल रखी है। अब मैं आपको इसको यूज करके भी दिखाऊंगा कि ये कैसे वर्क करता है। यहाँ पर आप देख सकते हैं, यहाँ पर इसके बटन है, बटन को ऑन करने पे गाइस ये देखो यहाँ से गोली चलाता है और कुछ इस तरह से चलता हुआ जाता है। ये देखो बहुत ही प्यारा लगता है। तो चलो गाइस इसको फर्श पे चला के देखते हैं। और गाइस ये देखो फर्श पे रखने के बाद हमारा spiderman कितना ज्यादा क्यूट दिखाई दे रहा है, है ना। और उसका गाइस पूरा लुक आप देख सकते हैं बहुत ही ज्यादा अट्रैक्टिव है। और जैसे ही मैं इसका बटन दबाऊंगा तो गाइस आप देख सकते हैं कुछ इस तरह से ये चलता है। और चलते टाइम जब ये गोलियां चलाते हैं तो बहुत ही ज्यादा कूल लगता है, बिल्कुल रियल सोल्जर जैसा इसका डिजाइन है। तो मुझे तो गाइस ये पर्सनली बहुत ज्यादा पसंद आया क्योंकि ये काफी ज्यादा अट्रैक्टिव भी लगता है, है ना। तो गाइस ये टू हंड्रेड रुपीज का टॉय आपको कैसा लगा कमेंट में बताना। इसको मैं साइड में रख लेता हूं। और मेरे पास है spiderman वाला कुछ इस तरह का एक multi function pen, multi function नहीं मल्टी कलर पेन। ये देखो पूरा spiderman का पैटर्न इसके ऊपर बना हुआ है, है ना। यहां पर इसका फेस देख सकते हैं spiderman वाला कितना कूल लग रहा है। काफी सारे कलर है इसके अंदर, देखो yellow, parrot green, light pink, black, sky blue, purple, कितने यूनिक यूनिक कलर हमें इसके अंदर देखने को मिलते हैं जो कि एक नॉर्मल पेन के अंदर कभी देखने को नहीं मिलेंगे। और अगर आप इस पेन को लिखते टाइम यूज करोगे तो कितना ज्यादा कूल लगेगा ये भी आप देख सकते हैं, है ना। तो इसको मैं रखता हूं यहां पर। और हमारे पास spiderman वाला कीचेन भी है ये देखो, यानी कि चाबी के छल्ले भी हैं, ये देखो।
ये वाला चाबी का छल्ला आप देख सकते हैं कितना प्यारा लग रहा है। देखो spiderman का पूरा पैटर्न बना हुआ है, है ना। यहाँ पर आप देख सकते हैं यहाँ पे spiderman लिखा भी हुआ है गाइस। ये देखो मैं पहले आपको अच्छे से दिखाता हूँ इसको। ये पूरा चाबी का छल्ला आप देख सकते हैं कुछ ऐसा ये दिखाई दे रहा है, है ना। यहाँ पर भी इसके ऊपर spiderman का पूरा फेस बना हुआ है, यहाँ पर spiderman लिखा और ये कुछ ऐसा दिखाई देता है। यहाँ से आप इसको अपनी पैंट में लटका सकते हैं और यहाँ पर आप चाबी लगा सकते हैं। जब आप इसको चाबी के छल्ले की तरह यूज करोगे ना तो ये बहुत ही ज्यादा कूल लगेगा, है ना। हंड्रेड रुपीज इसका प्राइस है। और मेरे पास यहाँ पे थर्टी रुपीज वाला भी है गाइस। ये देखो मून के ऊपर spiderman बैठा हुआ है जो कि काफी ज्यादा कूल लग रहा है, है ना। तो गाइस मुझे बहुत ही ज्यादा क्यूट सा लगा छोटा सा चाबी का छल्ला, इसको मैं यहाँ पे रख लेता हूँ। और मेरे पास है spiderman वाले पैटर्न में एक बहुत ही प्यारा सा कुछ इस तरह का, ये देखो वीडियो गेम, है ना। इसको यहां से आप देख सकते हैं, पीछे से ओपन करने के बाद इसके अंदर बैटरी डाल सकते हैं और इसकी स्क्रीन आप देख सकते हैं कितनी प्यारी लग रही है। यहां से ओपन करने के बाद यहां पर आप देख सकते हैं इसकी स्क्रीन है, है ना। यहां पर इसके ऊपर काफी सारे बटन है। बटन दबाने पे गाइस ये देखो इसके अंदर साउंड आ गया, यानी कि हमारी वीडियो गेम चालू हो गई है, जिसके अंदर आपको काफी सारे गेम देखने को मिलते हैं गाइस। ये देखो, ये देखो टोटल सिक्सटीन गेम हमें इसके अंदर देखने को मिलते हैं। मैं आपको दिखाता हूँ, ये देखो, ये देखो मैं बटन दबा रहा हूँ, यहाँ पर आप देख सकते हैं स्क्रीन में आपको सारे गेम दिखाई दे रहे होंगे। यहां से आप गेम को सिलेक्ट कर सकते हैं और गेम खेल सकते हैं गाइस। ये देखो, है ना, तो काफी प्यारी सी गाइस ये गेम है, ये देखो, है ना। आप स्क्रीन में देख सकते हैं कैसे मैं इस गेम को खेल रहा हूं। ये मुझे गाइस पर्सनली बहुत ज्यादा पसंद आई क्योंकि इसका डिजाइन है ही अमेजिंग। और गाइस मैं इसको पहले ऑफ कर लेता हूँ गाइस। ये देखो यहाँ पे इसके जितने बटन है सारे अच्छे तरीके से वर्क करते हैं। टोटल 16 गेम हमें इसके अंदर देखने मिलते हैं और डिजाइन आप देख ही सकते हैं। इसको मैं यहाँ पर रख लेता हूँ। और लास्ट में हमारे पास है गाइस ये देखो spiderman वाले टॉयज में एक प्यारा सा spiderman वाला पेंसिल बॉक्स। यहाँ पे इसके ऊपर एक छोटा सा spiderman लगा हुआ है रबर फॉर्म में। यहाँ पे एवेंजर्स लिखा हुआ है, यहाँ पे spiderman का पैटर्न बना हुआ है। टोटल ये आपको वन ट्वेंटी रुपीज के आसपास मिल जाएगा। इसके ऊपर दो दो चैन लगी हुई है। इस वाली चैन को ओपन करने पे इसके अंदर आप देख सकते हैं कितना ज्यादा स्पेस है, है ना। यहाँ पर आप काफी सारे शार्पनर इरेजर रख सकते हैं। और इस वाली चैन को यहां से ओपन करने पे गाइस इसके अंदर भी आपको काफी ज्यादा स्पेस देखने को मिलता है। ये देखो, है ना, इसके अंदर आप काफी ज्यादा क्वांटिटी में सामान रख सकते हैं। मेरा पूरा हाथ इसके अंदर आ गया है। तो आप इसका डिजाइन और कलर देख ही सकते हैं। वन ट्वेंटी रुपीज के आसपास आपको ये आराम से अवेलेबल हो जाएगा, जो कि काफी ज्यादा कूल लगता है, है ना। इसको गाइस मैं रख लेता हूं यहां पर। गाइस spiderman वाले आपको मैंने बहुत सारे टॉय दिखा दिए जो कि मुझे पर्सनली बहुत ज्यादा अच्छे लगे। अब गाइस यहाँ पे BEN10 वाले दो तीन टॉय रह गए, वही मैं आपको दिखाता हूँ। ये देखो BEN10 वाला कुछ इस तरह का Geometry box है हमारे पास, जो कि मल्टी फंक्शन Geometry box है। इसके अंदर में यहाँ पर कैलकुलेटर देखने को मिलता है, जो कि कुछ इस तरह से फ्लिप होके अंदर चला जाता है। और यहाँ पे आप देख सकते हैं कि इस तरह का BEN10 का थ्री डी इफेक्ट बनता है गाइस। ये देखो, है ना, बहुत ही कूल लग रहा है। यहाँ पे BEN10 का पूरा पैटर्न बना हुआ है। इसको अंदर से देखे तो गाइस ये देखो Geometry box कुछ इस तरह से घूम के अंदर बाहर चला जाता है गाइस, ये देखो, है ना। यहाँ पे इसके ऊपर स्टडी लैंप लगा हुआ है। इसको ऑन करने पे आप इसकी रोशनी देख सकते हैं गाइस। ये देखो बहुत ज्यादा रोशनी है इसके अंदर। पढ़ाई के टाइम पर आपको ये रोशनी आराम से हेल्प करेगी, आप अपनी पढ़ाई आराम से कर सकते हैं गाइस। ये देखो, है ना। तो गाइस मैं इसको बंद कर देता हूँ। कुछ इस तरह का हमें इसके अंदर स्टडी लैंप देखने को मिलता है। यहाँ पे आपको डबल शार्पनर देखने को मिलता है, जिससे आप पेंसिल को दो अलग अलग तरीके से शार्प कर सकते हैं। यहाँ पर कैलकुलेटर है, थ्री वाला इफेक्ट है, स्टडी लैंप है, और यहाँ पर देखो डबल शार्पनर देखने को मिलते हैं। और इसको आप इस साइड से ओपन करके भी देख सकते हैं। यहाँ पर भी आपको काफी ज्यादा स्पेस देखने को मिलता है, जहां पर आप काफी ज्यादा सामान रख सकते हैं। तो गाइस मैं इसको रख लेता हूँ यहाँ पर। और हमारे पास है कुछ इस तरह का एक प्यारा सा Spinner, ये देखो, ये भी आपको हंड्रेड रुपीज के आसपास मिल जाएगा। डिजाइन और कलर आप देख ही सकते हैं कितना प्यारा लग रहा है। वाह, बहुत ही अट्रैक्टिव चीज है। इसका डिजाइन की वजह से मैं इसको ले आया गाइस, मुझे बहुत ज्यादा कूल लगा ये। और हमारे पास यहाँ पर वाटर गेम भी है गाइस, ये देखो कुछ इस तरह की वाटर गेम है जो कि बहुत ही प्यारे डिजाइन में आती है। यहाँ पर रॉकेट लिखा हुआ है, यहाँ पर इसके अंदर पानी भरा हुआ है, सारे में दो दो पिन बनी हुई है और ये सारे सर्कल हमें इन दो पिन के अंदर डालने हैं। कुछ इस तरह से इस वाटर गेम को खेला जाता है इन दोनों बटनों से गाइस। ये देखो मैं बटन दबा रहा हूं तो गाइस आप देख सकते हैं यहाँ पे काफी सारे सर्कल पिन के अंदर आ भी गए हैं। इसी वजह से गाइस ये वाटर गेम बहुत ही अमेजिंग होती है, क्योंकि इसके अंदर ना कोई बैटरी नहीं डालनी होती, इसको बाद डायरेक्ट उठाओ और खेलना शुरू कर दो, है ना। तो गाइस हंड्रेड रुपीज इस वाटर गेम का प्राइस है, इसको मैं यहाँ पे रख लेता हूँ। और गाइस आप देख सकते हैं लगभग लगभग मैं आपको सारे टॉयज दिखा चुका हूँ। दो टॉय रह गए, मैं आपको दिखा देता हूँ। एक है गाइस कुछ इस तरह का मैजिक कप, देखो यहाँ पे क्या लिखा है, मैजिक कप। अभी मैजिक कप क्या है मैं आपको बताता हूं। आपको इसको ऐसे ओपन करना है और ऐसे करने के बाद ये कप बन जाता है गाइस, ये देखो, है ना। और यहां से आप इसको बंद भी कर सकते हैं, देखो कुछ ऐसा ही दिखाई देता है। और ऐसा करने पे मैजिक कप बन जाता है, जिसके अंदर आप चाय, दूध, कॉफी, कोल्ड ड्रिंक कुछ भी पी सकते हैं, है ना। सो गाइस आप देख सकते हैं आज के इस वीडियो में मैंने आपको बहुत सारे डिफरेंट टाइप के आइटम दिखाए हैं, जो कि spiderman वर्सेस BEN10 था, है ना। अगर आपको इतने सारे टॉयज में से एक भी टॉय पसंद है, आप उसका नाम मुझे कमेंट बताना। और अगर आप चाहते हैं कि आपको शाउट आउट मिले तो आप अपना नाम कमेंट में लिख सकते हैं। नेक्स्ट वीडियो में मैं आपको शाउट आउट जरूर दूंगा। पहले दस लोगों को मिलने वाला, तो जल्दी से जल्दी कमेंट कर दो। वीडियो पसंद आए वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब करना, क्योंकि ऐसी वीडियो मैं लगातार आपके लिए बनाता रहता हूं। तो मिलते हैं नई वीडियो में अनबॉक्सिंग के साथ, तब तक के लिए thank you and bye bye guys.